हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर लेकर आया हूँ। वैसे आप सभी को सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहीं पे अभी कंसर्न लग रही है कि आप सभी का रिजल्ट क्यों नहीं जारी हुआ, तो उसी को लेकर यहाँ पर अपडेट आपको देने वाला हूँ। बहुत सारे आर्टिकल, बहुत सारे न्यूज़ में ऑथेंटिक क्या कुछ जानकारी रिजल्ट के बारे में दी गई है वो सारा कुछ मैं बताने वाला हूँ। वैसे लास्ट काम जो है एनटीए के द्वारा किया गया था, प्रोविजनल आंसर की रिलीज करके उस पर ऑब्जेक्शन ले लिया गया था, लेकिन उसके बाद से काफ़ी लंबा वक्त गुजर चुका है, अभी तक रिजल्ट का अता पता तक नहीं देखने को मिल रहा है। इस कारण से छात्र काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हैं, क्योंकि उनके आगे की बहुत सारी प्लानिंग होती है। जिनका नेट क्लियर होगा वो आगे कुछ और जैसे टीचिंग कैरियर में जाएंगे, जिनका जेआरएफ होगा वो अलग-अलग पीएचडी प्रोग्राम में इनरोल होंगे। तो ये तो इसकी बात हुई, लेकिन सीधे मैं उस अपडेट पे चलता हूँ। काफ़ी कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि टाइम्स ऑफ इंडिया का ये एक आर्टिकल है, अभी कल के डेट में ही इसको जो है इस पर पब्लिश किया गया है। तो कुछ छात्र जो है सुप्रीम कोर्ट के वकील से भी जो है यहाँ पर कानूनी राय ले रहे हैं कि इतना लंबा वक्त लग रहा है रिजल्ट को लेकर, तो हम लोग कानूनी तरीके से क्या कर सकते हैं ताकि एनटीए हमारा रिजल्ट जल्द से जल्द जारी कर दे। तो यहाँ पर बहुत कुछ उन्होंने बताया है। एक तो पहले उन्होंने लेटर लिखा है, लेटर में जो, अ, एनटीए को लेटर लिखा है, ये जो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, जिसमें उन्होंने मेंशन किया है कि छात्रों का यहाँ पर भावनात्मक तरीके से भी शोषण हो रहा है और आगे उनको जो भी कैरियर में करना है इस रिजल्ट के बाद जो उनकी प्लानिंग है उनमें भी काफ़ी कुछ डिले देखने को मिल रहा है। तो बहुत सारी ऐसी समस्या हैं जिनको उन्होंने लेटर में मेंशन करके एनटीए को जो है वहाँ पर भेज दिया है और उसके जवाब के इंतज़ार में है। अब तो ये कानूनी जो कार्रवाई चल रही है रिजल्ट को लेकर वो मैंने आपको अपडेट दे दिया। अब एक डेट निकल कर आ रही है, उसको भी मैं बता देता हूँ कि रिजल्ट आपको कब देखने को मिलेगा UGC NET का। तो अभी मैंने, अ, जी न्यूज़ की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको ओपन कर रखा है, आज ही की डेट में ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। तो यहाँ पर कुछ डेट मेंशन किया गया है, जैसे मैं स्क्रॉल करके आपको दिखाता हूँ रिजल्ट को लेकर। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी 15 अक्टूबर 2024 को अपनी आधिकारिक वेबसाइट यानी U G C net dot N T A dot A C dot in पर UGC NET जून री टेस्ट के नतीजे, यानी जो आपका री एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट आपको 15 अक्टूबर को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पर इस आर्टिकल में बोला गया है। हमको कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं, लेकिन इन न्यूज़ वालों के तरफ से कुछ या तो, अ, जो एनटीए के ऑफिस में, अ, ये गए होंगे और वहाँ पर पूछा होगा कि कब तक आप रिजल्ट जारी करेंगे, क्योंकि बहुत सारे छात्र क्वेरी कर रहे हैं, तो न्यूज़ के लिए भी एक पीक क्वेश्चन बन गया था। तो इस तरीके से 15 अक्टूबर तक आपको वेट करना होगा और इसके बाद से आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा आपके UGC NET का।
अब ज़्यादा दिन रह नहीं गया है, आपने इतना लंबा इंतज़ार किया, अब चार से पाँच दिन और आपको इंतज़ार कर लेना है और आपको अपना रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और आज 10 तारीख आपका है यहाँ पर, इसके बाद से आपको चार से पाँच दिन इंतज़ार करना, उसके बाद से रिजल्ट आपको उसी ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी जहाँ पर UGC NET का रिजल्ट पब्लिश होगा। मैं सीधे उसी वेबसाइट पे लेकर चलता हूँ। स्टार्टिंग में हम उसी ऑफिशियल वेबसाइट पे थे। वेबसाइट पे जाने से पहले एक और न्यूज़ की ये वेबसाइट है, जागरण न्यूज़ है, तो इसमें भी रिजल्ट के डेट को लेकर कुछ तारीख मेंशन की गई है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये आपका आज ही के डेट में यहाँ पर आर्टिकल पब्लिश किया गया है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर 10 अक्टूबर 2024 को ग्यारह बज के तिरपन मिनट पे ये आर्टिकल पब्लिश किया गया है। और जैसे मैं नीचे स्क्रॉल करके जाता हूँ तो कुछ जानकारियाँ यहाँ पर मेंशन है, जैसे कि एग्जाम के तारीख के बारे में दिया गया है और जो एक्चुअली में जो आपका डेट दिया गया है यहाँ पर कि जो नतीजों का ऐलान आपका होगा 12 से 15 अक्टूबर 2024 को यहाँ पर किया जा सकता है। अभी मैं Times of India sorry Zee News के आर्टिकल मैंने बताया 15 अक्टूबर, तो मोटा मोटा यहाँ पर 12 से 15 अक्टूबर के बीच में ये लोग डेट लेके चल रहे हैं कि इसके बीच में एनटीए आपका UGC NET का रिजल्ट जारी कर देगी। तो थोड़ा और पेशेंस आपको रखना है, उसके बाद से आपको अपना रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो सीधे मैं वेबसाइट पे आपको लेके चलता हूँ जहां पर आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे। एक तो ये एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहां पर भी आपको नोटिफिकेशन के द्वारा अपडेट कर दिया जाएगा कि आपका रिजल्ट यहां पर जारी हो चुका है। और सीधे जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी मैं दिखा देता हूँ। तो ये वाली आप वेबसाइट देख सकते हैं, इस पे आपको रिजल्ट का लिंक देखने को मिल जाएगा और उसी लिंक के थ्रू जो है आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। तो जैसे ही आपके रिजल्ट को लेकर कोई भी अपडेट ऑफिशियली एनटीए के द्वारा यहाँ पर दिया जाता है, वो सारा अपडेट आपको मैं ऑथेंटिक वे में वीडियो के माध्यम से जो है बताने का प्रयास करूंगा। तो वीडियो कैसे लगा और अगर कोई डाउट अभी भी रहता है रिजल्ट को लेकर, खास तौर से इतना लंबा वक्त आपने इंतजार किया, थोड़ा सा और आपको इंतजार कर लेना है और आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें इनरोल हो गई हैं। बच्चे कानूनी सलाह भी ले रहे हैं कि क्या आ, किया जा सकता है। ये सारा प्रेशर धीरे धीरे एनटीए के ऊपर बिल्ड हो रही है, किस कारण से वो रिजल्ट जारी नहीं कर रही है वो भी स्पष्ट यहाँ पर बता नहीं रही है। लेकिन ये सारा कुछ मामला देखने को मिल रहा है कि अब उन पर प्रेशर कुछ ज़्यादा बिल्ड हो रहा है, तो जल्द ही जल्द आपको कुछ अपडेट देखने को मिल जाएगा रिजल्ट के अकॉर्डिंग। तो 12 से 15 का डेट यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन किया जा रहा है, हर आर्टिकल में लिखा जा रहा है, तो आपको चार से पाँच दिन इंतजार कर लेना है और आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ये बेल आइकन का बटन जो होता है उसको आपको प्रेस कर लेना है ऐसे ही वीडियो के जो है अपडेट्स को पाने के लिए। बाकी प्रिपरेशन से रिलेटेड भी बहुत सारा कंटेंट मैंने चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो वो भी जाकर आप देख सकते हैं। आपका पेपर वन भी अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा और पेपर वन को लेकर मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी तैयार कर रहा हूं, तो उसको भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा नेक्स्ट एग्जाम के लिए।